ये वाला रास्ता है, ये सीधा जाता है आगे। तो रास्ता जो है वो अभी तैयार हो रहा है।
शर्मा रही है।
तो ये सामने ही खड़ा है jataiyu cruise. सो गाइज आप लोगों को ये बैंड मिलने वाला है। टाइटैनिक वाला पोस्ट करना तो कर सकते हो, बट ऊपर है जय श्री राम। और यहाँ से सबसे क्रेजी व्यू आता है क्योंकि यहाँ पे जो दो लेडीज हैं इन्होंने बहुत सही सीट ले रखा है। पूरा मैं ऊपर खड़ा हूँ अभी एंड लिटरली हर कोई हमें देख रहा है यहाँ से चारों तरफ से, क्योंकि हम खड़े हैं अभी jataiyu cruise पे। सो गाइज हम निकल चुके हैं, मेरे ऊपर है श्री राम जी का झंडा और मैं सबसे आगे खड़ा हूँ। लग रहा है झंडा लेकर मैं ही खड़ा हूँ और मैं ही इस चीज को आगे बढ़ा रहा हूँ। It's raining very badly but even rain can't stop the aarti of Saryu. So hi guys, जय Shri Ram, welcome back to one more journey. मैं हूं रवि और मैं उम्मीद करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे और अपने अपने घरों में सुरक्षित होंगे। तो दोस्तों इस वक्त मैं हूं अभी अयोध्या में और आज की इस वीडियो में मैं आप लोग कंप्लीट डिटेल देने वाला हूं कि अगर आप लोग अयोध्या आने का प्लान कर रहे हैं तो कैसे आ सकते हैं, क्या आपका टूर प्लान रहेगा, क्या बजट रहेगा and most importantly guys Ram Janmabhoomi का क्या अपडेट है, jataiyu cruise पे मैं भी हूँ, आप लोग कैसे आ सकते हो, क्या प्राइस वगैरह, ये सारी डिटेल्स मैं आपको आज की इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चैनल पे नया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आप लोग चाहें तो मेरे को सोशल मीडिया पे फॉलो भी कर सकते हैं। तो आइए और घूमिए मेरे साथ अयोध्या। सो गाइस सुबह के हो रहे हैं 5:30 और मैं पहुंच चुका हूं अभी अयोध्या जंक्शन पे। मेरे पीछे ही स्टेशन है, बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है और दिन हो चुकी है पूरी। तो बाहर से कुछ ऐसा दिखता है अपना अयोध्या जंक्शन, बिल्कुल मंदिर की तरह बनाया गया है इस स्टेशन को, बहुत ही सुंदर। और सामने पूरा हमारा प्रभु श्री राम जी बने हुए हैं, लक्ष्मण जी, हनुमान जी, माता सीता, सब लोग हैं। और ये तो पुराना स्टेशन है, लेकिन जो नया वाला स्टेशन बन रहा है वो उस साइड बन रहा है सामने। और जो ये पूरी गैलरी देख रहे हो पूरे नए स्टेशन की, अभी ओपन नहीं हुआ है बट ये बहुत ही ह्यूज है। स्टेशन के बाहर आती है आप लोग को यहाँ पे बहुत सारे ऑटो रिक्शा वगैरह दिख जाएंगे, ई रिक्शा वगैरह। यहाँ पे जहाँ भी आना है आप लोगों को ईजिली यहाँ पे आपको अवेलेबल हो जाएगा स्टेशन के बाहर आते ही। अयोध्या रेलवे स्टेशन से जो हनुमानगढ़ी का डिस्टेंस है वो हार्डली 500 से 600 मीटर का है खाली। तो आप लोग चाहो तो वहाँ पे पैदल भी आ सकते हो, नहीं तो ई रिक्शा भी करके जा सकते हो। मैं पैदल ही जा रहा हूँ क्योंकि अभी बहुत दिन है, 5:30 ही हो रहे हैं, तो मैं आराम से पहुँच जाऊँगा, तो मैं पैदल ही पैदल जा रहा हूँ।
अयोध्या रेलवे स्टेशन से हनुमानगढ़ी तक की दूरी बस 500 से 600 मीटर की रह जाती है। स्टेशन से बाहर निकलते ही जो सीधा रास्ता है वही आपको राम मंदिर और हनुमानगढ़ी तक लेके जाएगा। इस पूरे रास्ते में आपको बहुत सारी खाने पीने की दुकानें, ATM, धर्मशालाएं और वॉशरूम मिलेंगे। हार्डली 10 से 15 मिनट की वॉक करके आप लोग हनुमानगढ़ी मंदिर तक पहुंच सकते हैं।
और अगर इस रास्ते से आओगे तो सामने देखो वहाँ है हमारा राम मंदिर जो बन रहा है अभी। और इस रास्ते से आप लोग जाओगे तो बिल्कुल क्लियर दिखता है दूर से। तो इस वक्त मैं हूँ हनुमानगढ़ी मंदिर में और सुबह के बज रहे हैं 6। जितनी सुबह सुबह आओगे उतनी भीड़ कम मिलेगी आप लोगों को। ऑलमोस्ट पूरा मंदिर खाली है, मेरे पीछे देख सकते हो बहुत कम लोग हैं लिटरली। जितना सुबह आओगे उतने अच्छे दर्शन होंगे और अच्छे तरीके से अच्छे दर्शन कर पाओगे। मॉर्निंग टाइम में आओगे तो बिल्कुल भी रश उतना नहीं मिलेगा और अगर इवनिंग में आते हो या फिर आफ्टरनून में आते हो तो बहुत रश होता है।
तो कहा जाता है कि अगर आप अयोध्या आ रहे हैं तो सबसे पहले दर्शन आपको हनुमानगढ़ी मंदिर में करने चाहिए, क्योंकि हनुमान जी पूरी अयोध्या के रक्षक हैं। जब श्री राम रावण का वध करके अयोध्या वापस आए थे तब उनके साथ हनुमान जी भी अयोध्या में आ गए थे और यहीं पे रहने लगे थे। और तब से लेकर आज तक हनुमान जी हनुमानगढ़ी में बैठकर पूरी अयोध्या की रक्षा करते हैं। हनुमानगढ़ी मंदिर के अंदर आप लोग हनुमान चालीसा का पाठ भी कर सकते हैं और यहाँ पे आपको बहुत ही शांति और सुकून मिलेगा।
तो हनुमानगढ़ी में दर्शन हो चुके हैं, अब जा रहा हूँ जल्दी से राम जन्मभूमि में, क्योंकि सुबह सुबह बहुत कम भीड़ होती है। मैं भी सुबह ही सुबह जा रहा हूँ, अभी 6:30 हो रहे हैं, 7 बजे से खुलता है तो पहले ही पहुँच जाते हैं, क्योंकि सामान वगैरह अंदर कुछ भी अलाउड नहीं होता है, सब कुछ रखना होता है। बाकी रास्ते देख लो पूरे एकदम टूट फूट के नए बन रहे हैं, तैयार हो रहे हैं। और एक टाइम पर यहाँ पे इतनी भीड़ होती थी ना कि हद बद पूछो मत। अभी देखो सब कुछ खाली खाली सा लग रहा है। तो जो ये वाला रास्ता है हनुमानगढ़ी जी का, ये वाला जो मेन रास्ता है आगे वाला, और यहाँ पे भीड़ चेकआउट करो कितनी भीड़ हो रही है। और पीछे वाला रास्ता बिल्कुल खाली था और यहाँ पे भीड़ बहुत है। तो वो सामने वाला जो रास्ता है वो है हनुमानगढ़ी का, और वहाँ से अगर आप लोग दर्शन करके सीधे बाहर आते हो तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे आपको पड़ता है दशरथ जी का महल। लेकिन यहाँ पे रास्ता देखो पूरा तोड़ दिया गया है, पहले बिल्कुल रास्ता सही था, अभी बनाया जाएगा इसको। बाकी हम जा रहे हैं पहले राम जन्मभूमि में, उसके बाद आके यहाँ पर भी दर्शन करेंगे। चलते हैं सीधे। जो पहले के यहाँ पे रास्ते थे वो बहुत ही बेकार तरीके के थे, अब यहाँ पे सब तोड़ के बहुत अच्छी तरीके से बनाया जा रहा है। काफ़ी अच्छा लग रहा है दिखने में। गलियाँ हैं वो बिल्कुल चौड़ी हो चुकी हैं, पहले इतनी ही थी, अब देखो पूरी यहाँ से लेकर वहाँ तक स्पेस हो चुका है। और वहीं से रास्ता है राम जन्मभूमि जाने के लिए। और वहाँ जाते जाते आपको यहाँ बहुत सारे मंदिर देखने को मिलेंगे, स्टैचूज़ लगे हुए हैं, काफ़ी सुंदर लग रहे हैं। तो पहले पूरे शॉप्स होती थी, उसके बाहर लॉकर होते थे, अब खाली लॉकर दिखेंगे आप लोगों को यहाँ पे। और लॉकर ज़रूरी है क्योंकि अंदर आपको सामान अलाउड नहीं है बिल्कुल भी। प्राइस क्या अंकल लॉकर का प्राइस क्या है? लॉकर का प्राइस 20 रुपीज़। तो मैं रखता हूँ अपना सामान लॉकर में फटफट से, उसके बाद दर्शन करता हूँ और आप लोगों से मिलता हूँ।
तो राम मंदिर में दर्शन करने के लिए जो पुराना वाला रास्ता था उसको कम्प्लीटली बंद कर दिया गया है और अब एक बिल्कुल नए रास्ते से आपको अंदर एंट्री कराई जाती है। उस रास्ते में आपको निःशुल्क वॉशरूम और निःशुल्क लॉकर सुविधा मिल जाती है, तो आप लोग वहां पे 20 रुपये देने के बजाय फ्री में भी अपना सामान लॉकर्स में रख सकते हैं।
तो जी फाइनली अंदर मेरे बहुत अच्छे दर्शन हो चुके हैं, हाथ में रहा प्रसाद। अंदर कुछ भी अलाउड नहीं है, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट बिल्कुल भी अलाउड नहीं है, सब कुछ अंदर रखवा लेंगे। और आप लोगों को यहाँ पे निःशुल्क जो है सर्विस मिल जाती है, तो आपको पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। मुझे पता नहीं था इसलिए मैंने पैसे दे दिए करके। बाकी अच्छे तरीके से दर्शन होगा, जितनी सुबह सुबह आओगे अच्छे तरीके से दर्शन हो जाएंगे। तो जब हम पहले दर्शन करते थे तो हम इस रास्ते से आते थे और इस रास्ते से हम जाते थे अंदर की ओर लाइन लगा के दर्शन करने के लिए, और पूरा घूम के इस साइड से वापस आते थे। अब रूट थोड़ा चेंज हो चुका है, अब ये रास्ता पूरा कम्प्लीटली बंद हो चुका है, 10-15 दिन हुए इसको बंद हुए हुए। अब सीधे जाते हैं और आगे से रास्ता बदल चुका है, वहाँ से जाते हैं दर्शन करते हैं। मैं आप लोगों को लेके चलता हूँ आगे। ये सीधे सीधे आप लोग जाएंगे, इस रास्ते से पहले अपने बाहर निकलते थे, अब इसी रास्ते से हम लोग अंदर जाएंगे। तो सामने लिखा हुआ है वे टू श्री राम जन्मभूमि मंदिर, और जो ये वाला रास्ता है ये सीधा जाता है आगे।
तो आप लोग इस रास्ते से बाहर निकलेंगे और वहाँ से जाके निकल जाएंगे, और इस रास्ते पे सीधे जाएंगे तो आप लोग अंदर जाएंगे। तो अभी राम जन्मभूमि में दर्शन हो चुके हैं। अभी मैं जा रहा हूँ दशरथ भवन में। दशरथ भवन की तरफ आप लोग पहले दिखाया था मैंने, सब कुछ वॉकिंग डिस्टेंस पे ही है, हार्डली 3 से 4 मिनट की वॉक होगी, आराम से पहुँच जाओगे, परेशानी बिल्कुल भी नहीं होगी। और रोड काफ़ी अच्छी बन रही है। वेदर की बात करूँ तो वेदर भी बहुत अच्छा है, अभी हवा चल रही है अच्छी अच्छी, तो ऐसा नहीं है कि बहुत परेशानी हो रही है। हल्की हल्की बारिश की बूंदें हो रही थी, बट काफ़ी अच्छा वेदर है, अगर आना चाहते हो आ सकते हो।
तो राम जन्मभूमि से दशरथ महल की ओर जाते वक्त रास्ते में आपको बहुत सारी दुकानें देखने को मिलेंगी और आप लोग चाहें तो इन दुकानों से शॉपिंग वगैरह कर सकते हैं। आप लोग इन दुकानों से राम मंदिर की फ़ोटोग्राफ्स, श्री राम सीता जी की फ़ोटोग्राफ्स अपने याद के तौर पे अपने घर पे लेके जा सकते हैं।
तो मैंने हार्डली बस 2 या 3 मिनट की वॉक करी होगी और मैं पहुंच चुका हूं अभी महाराज दशरथ जी के राजभवन की ओर। दिखाता हूं आप लोगों को यहाँ से। तो रास्ता जो है वो भी तैयार हो रहा है, बट जो ये महल है आप सामने देख सकते हो, श्री चक्रवर्ती महाराज दशरथ जी का महल आज भी उतना ही खूबसूरत जितना पहले भी था। तो हम आ चुके हैं अभी दशरथ जी के महल में। भीड़ देख सकते हो अभी भी सुबह सुबह हो रहे हैं, ऑलमोस्ट 7:30 बज रहे हैं और इतने सारे लोग अभी भी दर्शन करके आ रहे हैं। तो मेन महल के कॉम्प्लेक्स के अंदर प्रवेश करने से पहले आपको बाहर जो है अपने स्लीपर्स वगैरह उतारने पड़ेंगे, अंदर स्लीपर्स पहन के नहीं जा सकते हो। तो मैं भी अपने स्लीपर्स यहीं उतार रहा हूँ। तो इस वक्त मैं हूँ अभी दशरथ जी के महल में। मेरे पीछे ही वो स्थान है जहाँ पे उसको मंदिर बना दिया गया है। पहले इसी स्थान पे महल हुआ करता था और कहा जाता है कि दशरथ जी अपनी पूरी फैमिली के साथ यहीं पे रहा करते थे।
दशरथ महल बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत और भव्य है। आज के समय में इस महल को मंदिर में बदल दिया गया है, लेकिन त्रेता युग में महाराजा दशरथ अपने पूरे परिवार के साथ इसी राजभवन में रहा करते थे। आज के समय में इस मंदिर में आपको चरणामृत और मिश्री का प्रसाद दिया जाता है।
तो जी दशरथ महल में दर्शन मैंने कर लिए हैं, बहुत अच्छे से दर्शन हो गए, कपाट भी खुल गए अच्छे से। कपाट खुलने के बाद भी दर्शन करे, थोड़ी देर बैठा मैं, काफ़ी अच्छा लगा बैठ के वहाँ पे। अगर आप लोग आ रहे हो तो आप लोग भी थोड़ा बैठो वहाँ पे, काफ़ी सुकून मिलेगा, लगेगा आप लोग भी उनके एक परिवार का रियल का एक हिस्सा हो। काफ़ी अच्छा लगा मेरे को बैठ के वहाँ पे। बाकी दशरथ महल से जब बाहर निकलोगे तो आप लोगों को ये हनुमान जी का मंदिर दिखेगा और यहाँ पे सीताराम सीताराम हमेशा चलता रहता है। तो मैं जस्ट वहाँ से बाहर निकला हूँ दर्शन करके दशरथ महल से, और यहाँ से जैसे ही आओगे और जो यह रास्ता है ये जाता है हमारा कनक भवन की ओर। ऑलमोस्ट सब कुछ वॉकिंग डिस्टेंस पे ही मिल जाएगा। तो ये रास्ता जाता है कनक भवन की ओर। तो यहाँ से बस थोड़ा सा वॉक करते करते हम लोग आगे आए हैं और हम लोग पहुँच चुके हैं अभी कनक भवन पे। सामने ही है कनक भवन और सामने है गौ माता। यहाँ पिछली बार भी आया तो गौ माता मिले थे और अभी भी गौ माता मिल गए। यार रियल में बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल है। यहाँ पे बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं बाहर, चलते हैं अंदर दर्शन करने के लिए, बट ये सुंदर बहुत है, बहुत ही ह्यूज है और बहुत ही ब्यूटीफुल है। यहाँ पे भी आपको बंदर बहुत सारे देखने को मिलेंगे, तो इनसे सावधान रहें, इनसे आंखें ना मिलाएं, नहीं तो भाई कुछ ना कुछ जाएगा पक्का। और यहाँ पर भी आप लोगों को शूज़ वगैरह उतारने होते हैं अंदर आने से पहले।
कनक भवन बहुत ही ज़्यादा भव्य, बहुत ही ज़्यादा सुंदर और बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है, क्योंकि माता कैकेयी ने सीता मैया को ये महल मुंह दिखाई के रूप में दिया था और इसी महल में श्री राम और सीता मैया रहा करते थे और इसी महल में आपको सीता माता के पैरों के निशान भी मिलते हैं।
तो मैं हूँ इस वक्त कनक भवन में। कहा जाता है कि कनक भवन को माता कैकेयी ने सीता मैया को मुँह दिखाई के तौर पे दिया था और यहीं पे श्री राम और सीता मैया रहते थे। काफ़ी अच्छा लग रहा है यहाँ पे, काफ़ी शांति है यहाँ पे, इसलिए मैं हल्के हल्के बोल रहा हूँ क्योंकि शांति भंग नहीं होनी चाहिए। पीछे कुछ लोग गीत गा रहे हैं, काफ़ी अच्छा लग रहा है यहाँ का। बाकी वाइब देखो यहाँ की।
के बराबर नहीं भूमि कोई के बैकुंठ भी जिनसे शर्मा रही है।
तो ये है कनक भवन की टाइमिंग्स, तो चेकआउट कर सकते हो। इसके अकॉर्डिंगली मंदिर ओपन होता है और क्लोज होता है। तो कनक भवन के बाहर भी आपको कुछ शॉप्स दिख जाएंगी, तो आप लोग चाहो तो यहाँ से कुछ शॉपिंग वगैरह कर सकते हो। तो दर्शन वगैरह अच्छे तरीके से हो चुके हैं, अब लगी है थोड़ी सी भूख, चलते हैं बाहर, देखते हैं। बहुत सारे रेस्टोरेंट हैं, देखता हूँ किसमें खाता हूँ, बट आप लोगों को मैं दिखाता हूँ। यहाँ बहुत सारे रेस्टोरेंट हैं, अगर आप लोग चाहो तो यहाँ पे किसी भी रेस्टोरेंट में खा सकते हो। यहाँ पे आप लोगों को इडली वड़ा भी मिल जाएगा विदाउट अनियन गार्लिक। ज़्यादातर खाना यहाँ पे विदाउट अनियन गार्लिक ही मिलता है। तो वो सामने ही है कनक भवन, और थोड़ा सा आगे आओगे तो आपको एक शॉप दिखेगी, कनक रसोई। पिछली बार भी हमने यहीं पे खाना खाया था, इस बार भी ट्राई करते हैं, ओपन होगा तो चलते हैं अंदर। सो गाइस, मैं पिछली बार भी यहीं पे आया था खाना खाने के लिए, बट अनफॉर्चुनेटली अभी ये ओपन नहीं है। भैया टाइमिंग क्या होती है अपनी यहाँ पे ओपनिंग की? 10:30-11। तो नॉर्मली अगर यहाँ पे आते हो ना तो ये कनक भवन के पास में ही है, तो यहीं पे आना काफ़ी अच्छा फूड होता है। मैंने ट्राई किया हुआ है, तो 10:30-11 बजे ही ओपन होता है। मैं जल्दी आ गया हूँ इसलिए बंद है, तो अनफॉर्चुनेटली मैं नहीं खा पा रहा हूँ, बट मैंने खाना ट्राई किया हुआ है यहाँ, काफ़ी अच्छा खाना होता है। अगर आप लोग आओ तो यहाँ पे खा सकते हो, बट हाँ खाने की गारंटी होती है, खाना अच्छा होता है। तो अभी कनक रसोई जो है वो बंद है, तो मेरे को शायद किसी दूसरी जगह पे अपना जो है लंच करना पड़ेगा। भूख बहुत ज़ोर से लगी है, चलते हैं किसी दूसरी जगह पे ट्राई कर लेते हैं, कोई बात नहीं। पिछली बार वहाँ ट्राई किया था अच्छा था, बट अभी बंद था तो क्या कर सकते हैं। चलते हैं दूसरी जगह पर ट्राई करते हैं, क्या पता और अच्छा मिल जाए। वैसे अभी अयोध्या में आपको थोड़ी बहुत रोड की परेशानी फेस करनी पड़ेगी, कोई बता रहे हैं कि बस हार्डली एक महीने के अंदर अंदर पूरी रोड अच्छे से तैयार हो जाएगी। सो गाइस, कनक रसोई तो बंद थी, तो मैं आ चुका हूँ प्रभु श्री राम भोजनालय। ये जस्ट अपना हनुमानगढ़ी का जो मेन रास्ता जा रहा है वहीं पे पड़ता है। यहाँ से मैंने ऑर्डर किया है समोसे, छोले और छोले भटूरे। भाई मुझे नहीं पता क्या है, बट इनके जो छोले भटूरे हैं भाई बहुत ही ज़्यादा यमी है, लिटरली बहुत ज़्यादा यमी है। तो अगर आप लोग यहाँ पे आ रहे हो तो यहाँ पे आप लोग ज़रूर आ सकते हो, मतलब रिकमेंडेड प्लेस है भाई, बहुत टेस्टी है। तो गाइस जो ये वाला रास्ता है जाता है हनुमानगढ़ी, और उसके सामने ही है ये प्रभु श्री राम भोजनालय। यहाँ पे ज़रूर ट्राई करो, रिकमेंडेड प्लेस है भाई, बहुत सही जगह है ये। तो जो उस रेस्टोरेंट के ओनर थे वो बहुत स्वीट थे। व्लॉगिंग का एक फ़ायदा होता है कि अगर आपके हाथ में कैमरा हो तो हर किसी का नेचर बहुत अच्छा हो जाता है। तो उन्होंने मेरे को एक एक्स्ट्रा जो माजा थी बॉटल वो भी एक्स्ट्रा ऑफर करी। काफ़ी स्वीट अंकल थे, काफ़ी अच्छे थे, मतलब एक होता है ना बहुत अच्छा नेचर होता है। लेकिन ओवरऑल टेस्ट के अकॉर्डिंग, नेचर वाइज अकॉर्डिंग जो स्टाफ था काफ़ी अच्छा था। मस्ट रिकमेंडेड प्लेस है, जाके ज़रूर ट्राई करना एक बारी, काफ़ी अच्छा लगेगा आप लोगों को भी।
तो अपना लंच करने के बाद मैं निकल चला राम की पैड़ी के लिए और रास्ते में मुझे दिखाई दिया तुलसी उद्यान। ये एक छोटा सा पार्क है जो तुलसीदास जी को समर्पित है। आप लोग चाहो तो यहाँ पे बैठ के आराम वगैरह कर सकते हो।
तो ये है अयोध्या का मेन चौक, यहाँ पे आप लोगों को बड़ा सा सितार दिखाई देगा। जी मेरे पीछे ही है जस्ट वो बड़ा सा सितार, पीछे ही चौक है। मैं जा रहा हूँ आगे की ओर, यहाँ पे है राम की पैड़ी। मैं हूँ इस वक्त राम की पैड़ी में और मेरे पीछे देख सकते हो बहुत से लोग नहा रहे हैं यहाँ पे और एकदम क्रेजी तरीके से नहा रहे हैं। यहाँ से पानी आ रहा है, वहीं बैठ चुके हैं, लिटरली फुल मजे में है लोग यहाँ पे। कहा जाता है कि यहाँ पे स्नान करने से जो आपके पाप होते हैं वो धुल जाते हैं, तो आप लोग भी यहाँ पे आइए और अनजाने में कोई पाप किया तो उसको धुल लीजिए। तो हो जाए।
राम की पैड़ी पे ही मौजूद है नागेश्वर नाथ जी का मंदिर। ये एक शिव जी का मंदिर है। कहा जाता है कि श्री राम के पुत्र लव और कुश दोनों यहाँ पे जल अभिषेक करने के लिए आया करते थे। तो अगर आप लोग राम की पैड़ी आ रहे हैं तो नागेश्वर नाथ मंदिर में भी दर्शन ज़रूर करें।
तो महादेव जी के भी दर्शन बहुत अच्छे तरीके से हो गए हैं। पीछे ही गर्भगृह है, वहाँ पे कैमरा अलाउड नहीं है तो अंदर लेके नहीं जाऊँगा, बट बहुत ही अच्छे तरीके से दर्शन हो चुके हैं। चलते हैं बाहर। तो इस साइड है राम की पैड़ी और इस साइड है सरयू रिवर, जहाँ पे जो क्रूज़ है वो चलता है। कंफर्म हो चुका है, बता रहे हैं कि क्रूज़ चलता है। तो ये है मेन सरयू जी रिवर, यहाँ पे भी बहुत सारे लोग नहा रहे हैं और भाई बहुत बड़ी रिवर है ये। और यहाँ पे आप लोग चाहो तो बोटिंग वगैरह भी कर सकते हो, बट हम ढूंढ रहे हैं jataiyu cruise को, देखते हैं कहाँ पे है। तो वो तो सामने खड़ा है, वही है jataiyu cruise जिसको जन्माष्टमी पे चलाया गया है। तो ये है jataiyu cruise और इसकी स्टार्टिंग हो चुकी है। पता करते हैं टिकट्स के बारे में। सो गाइस सामने खड़ा है jataiyu cruise और जस्ट सामने है बुकिंग काउंटर यहाँ पे। और यहाँ पे जो 300 का प्राइस लिखा हुआ है अभी 250 का है, क्योंकि जो रूट है वो थोड़ा शॉर्ट किया गया है एंड अभी बस 30 पैसेंजर्स रख रहे हैं। टोटल कैपेसिटी 100 का है। बाकी मैं टिकट ले रहा हूँ यहाँ पे और आप लोगों को सारी डिटेल दूंगा फिर। वो jataiyu cruise के साथ साथ ही जो नॉर्मल बोट्स भी दिख रही हैं, ये भी आप लोगों को लेके जाती हैं पूरे राउंड के लिए। 50 से 100 रुपये इनका चार्जेस होता है। तो आप लोग चाहो तो इनको भी करके राउंड पूरा मार सकते हो और पूरे दर्शन कर सकते हो सरयू जी के। बाकी व्यू देखो भाई, क्या खूबसूरत नज़ारा है भाई। वैसे अगर आप लोग चाहो इसकी प्राइवेट बुकिंग कराना तो आप लोग प्राइवेट बुकिंग भी करा सकते हो। अगर आप लोग 10-12 लोग हो तो ईजिली आप लोग जो है पर पर्सन 250 रुपीज़ दे के आप लोग प्राइवेट बुकिंग करा के भी इसको लेकर जा सकते हो इसके टाइम से पहले। तो पैसेंजर्स को बोर्ड कराने से पहले ये jataiyu cruise पहले चलता है, ऑलरेडी चेक होता है अच्छी तरीके से, उसके बाद ही पैसेंजर्स के अंदर बोर्ड करते हैं। अभी ये जाएगा खुद अकेले चक्कर मार के आएगा, उसके बाद इसके अंदर पैसेंजर्स चढ़ेंगे। तो सामने से वो आ रही है हमारी jataiyu cruise, वो प्राइवेट के लिए गई हुई थी और हम भाई इस बोट में इंतज़ार कर रहे हैं jataiyu cruise का। और इनसे मिलिए, ये हैं सर, नाम क्या सर आपका? ब्रजेश पांडे। है ब्रजेश पांडे जी। jataiyu cruise में जाओगे तो यही आपके टिकट वगैरह चेक करने वाले हैं। तो this is the man जो सब कुछ चेक करेंगे। और वो है पार्किंग एरिया, वहाँ से चढ़ते हैं, ये ऊपर आ जाएगी जब jataiyu cruise आ जाएगी तो। वो सामने से आ रही है, छोटी सी दिख भी नहीं रही होगी आप लोगों को शायद, वो है। सो गाइज आप लोगों को ये बैंड मिलने वाला है, इसको दिखा के एंट्री होने वाली है। जो अंकल दिखाए थे ना वही अंकल चेक करने वाले हैं इसको। और ये बैंड इंपॉर्टेंट है, ये नहीं होगा तो एंट्री नहीं होने वाली। So this is the official pass to enter this cruise and let's go. तो सर ही चेक करने वाले हैं और ये हमको पहना देंगे ऐसे, इसको ऑफिशियल पहन के अंदर एंट्री होगी, नहीं मिलेगा तो नहीं मिलेगी। Thank you. So here we go, upper deck यहाँ पे है, इनर डेक कुछ ऐसा है यहाँ पे। सो गाइज इस वक्त मैं अंदर बैठा हूँ jataiyu cruise के, मैं लोअर डेक में हूँ अभी। सब लोग ऊपर बैठे हैं क्योंकि अभी नीचे का बिल्कुल चालू नहीं हुआ है, कोई अलाउड नहीं है यहाँ पे। मैंने बोला तो यहाँ पे रिकॉर्ड करने को दिया है मेरे। बाकी मैं आप लोग को बैक कैमरे से अच्छे से दिखाता हूँ, एक बार पूरा टूर गाइड कराता हूँ बहुत ही अच्छे से। फ्रंट वाला है, आगे आप देख सकते हो कि आगे से बिल्कुल jataiyu cruise आगे बढ़ेगा और यहाँ पे आपको एक LCD मिल जाती है और बहुत ही अच्छी सीटिंग आपको देखने को मिलती है। नीचे की कैपेसिटी ऑलमोस्ट 100 है, देख सकते हो यहाँ पे AC वगैरह लगे हुए हैं, यहाँ पे आप आराम से बैठ सकते हो।
बहुत ही चिल्ड लग रहा है देखने में, कूल है काफ़ी, इंटीरियर काफ़ी ठीक लग रहा है। और अभी भी धीरे धीरे इसको बनाया जाएगा और आगे बढ़ेंगे यहाँ से अगर अपन तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये है जो है यहाँ से ऑपरेट होता है पूरा jataiyu cruise. और यहाँ पे पूरे पायलट्स वगैरह रहते हैं, पूरी चेकिंग होती है। जैसे मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में, पहले चेक किया जाता है, पूरे सिक्योरिटी चेक्स होती हैं, उसके बाद ही इसको फाइनल वो दिया जाता है रंग ग्रीन सिग्नल कि अब ये चलेगा आगे। अच्छी तरीके से सेफ्टी का बिल्कुल ध्यान दिया जा रहा है अच्छी तरीके से। बाकी आप लोगों को दिखाया था मैंने फ्रंट डेस्क आगे, और यहाँ से पीछे जाते हैं तो नीचे की साइड आप लोग आएंगे तो आपको दिखेगा यहाँ पे लाइफ जैकेट्स, आपको अच्छी तरीके से पूरी सेफ्टी है, ऐसा नहीं है कि आपको ऐसे ही अंदर ले जा रहे हैं, पूरी सेफ्टी। और आपको एक एलईडी यहाँ भी देखने को मिलेगी जो कि बहुत सही है, और पीछे आपको दो एलईडी और देखने को मिलती है। यहाँ पे एसी भी है, यहाँ भी सीटिंग देख सकते हो बहुत ही अच्छी तरीके से, और आपको फैन भी दिए जाते हैं। बाकी ओवरऑल तो काफ़ी अच्छा लग रहा है नीचे का। अगर यहाँ पे आप लोग बैठते हो तो कसम से बहुत मज़ा आने वाला है। से कुछ व्यू ऐसे आने वाला है बाहर का जो कि बहुत ही सही है। अभी हम लोग खड़े हैं, अभी हमारी जो क्रूज़ है वो आगे नहीं बढ़ी है, अभी खड़ी है स्टॉप पे, और जैसे ही आगे बढ़ेगी गाइस फिर नज़ारा बहुत कमाल का होगा। अब मैं आपको लेके चलता हूँ यहाँ के जो अपर डेक पे, क्योंकि अपर डेक पे बस 30 लोग अलाउड होते हैं वहाँ पे, और नीचे आप लोग के नीचे बैठने की कैपेसिटी 100 की है और ऊपर 30 की है। चलते हैं ऊपर और ऊपर एक्सप्लोर करते हैं। मैंने अभी आपको नीचे का पूरा इंटीरियर दिखाया, अभी आपको लेके चलता हूँ मैं ऊपर की ओर। Thank you. ऊपर का इंटीरियर बहुत ही क्रेजी है क्योंकि हर कोई एक्साइटेड होता है ऊपर जाने के लिए। बाकी पहले तो पीछे से देख लो, यहाँ पे अगर आप खड़े रहोगे तो पूरा फ्री स्पेस है आपके लिए, बिल्कुल रिलैक्स होकर खड़े हो सकते हो। बाकी यहाँ पे आप लोग देख सकते हो पूरा सीटिंग एरिया है, 30 लोगों की कैपेसिटी है यहाँ पे। बाकी यहाँ पे साइड ग्रिल दे रखे हैं, यहाँ पे अच्छे से खड़े हो सकते हो। पूरी ठंडी हवा आने वाली है, बहुत ही सही वेदर के साथ, और ऐसे jataiyu cruise पे हम ट्रैवल करने वाले हैं तो बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस होने वाला है। Guys this is something which is very crazy. Titanic वाला पोस्ट करना तो कर सकते हो, बट ऊपर है जय श्री राम का बोर्ड, और यहाँ से सबसे क्रेजी व्यू आता है क्योंकि यहाँ पे जो दो लेडीज़ हैं इन्होंने बहुत सही सीट ले रखा है, they are smiling, they are excited. देख लो गाइस, पूरा मैं ऊपर खड़ा हूँ अभी एंड लिटरली हर कोई हमें देख रहा है यहाँ से चारों तरफ से, क्योंकि हम खड़े हैं अभी jataiyu cruise पे। गाइस वेदर देख सकते हो, बहुत ही अच्छा वेदर है, सब लोग एक्साइटेड हैं। और यहाँ पे पूरा सिस्टम लगा हुआ है, लाइट्स का सिस्टम बहुत क्रेजी है, अलार्म टोन है, सेफ्टी के साथ बहुत ही अच्छे रहे। अभी हम लोग चलेंगे यहाँ से, हार्डली 5 मिनट लगेंगे हम लोग को, और हम यहाँ से आगे बढ़ेंगे। सो गाइस इंजन्स ऑन हो चुके हैं and we are all set to start. Engine start हुए हैं जस्ट अभी, गड़ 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 शुरू हो चुकी है एंड लोगों की एक्साइटमेंट हमसे ज़्यादा है गाइस। ये देखो एक बारी, लोग इसको देखने के लिए खड़े हैं कि ये क्या चीज़ आ गई है यहाँ पे, बट क्रेज़ है भाई, क्रेज़ है इस चीज़ का। सो लाइट्स वगैरह सब कुछ ऑन हो चुका है guys, we are all set to start and here we go. So guys हमारा श्री राम जी का झंडा लहर चुका है और हम निकल चुके हैं सफ़र पे। तो भाई jataiyu cruise निकल चुका है अपने पूरे सफ़र पे और यहाँ पे सारे लोग इसी को देखते हुए। सो गाइज हम निकल चुके हैं, मेरे ऊपर है श्री राम जी का झंडा और मैं सबसे आगे खड़ा हूँ। लग रहा है झंडा लेके मैं ही खड़ा हूँ और मैं ही इस चीज़ को आगे बढ़ा रहा हूँ। बहुत ही क्रेजी एक्सपीरियंस, काफ़ी ठंडी ठंडी हवा आ रही है आगे। और भाई पीछे देखो लोग, हर कोई बहुत ही खुश है, बहुत एक्साइटेड है।
बाकी भाई एक्सपीरियंस है बॉस।
jataiyu cruise अभी बस 2 स्लॉट्स में रन हो रहा है, जो कि 5 to 6 and 6 to 7 है। प्राइस की बात करूं तो इस टाइम अभी 250 रुपीज़ पर पर्सन का चार्जेस है, क्योंकि अभी जो रूट है वो बस 8 किलोमीटर का हो रहा है। अभी धीरे धीरे चीज़ें सेट हो रही हैं, आने वाले टाइम में जो रूट है ये 16 to 18 kilometre का हो जाएगा और प्राइजेस 300 तक चले जाएंगे और हो सकता है प्राइस और भी वेरी कर सकते हैं।
तो अगर आप लोग jataiyu cruise पे आते हो तो खाली आपको बस ट्रिप नहीं दी जाएगी, आपको स्नैक्स वगैरह भी सर्व किए जाएंगे यहाँ पे, जिसका मज़ा लेते लेते आप लोग इन व्यूज़ का मज़ा लेंगे और एक्सपीरियंस लेंगे भाई पूरा। तो जी हमारा jataiyu cruise का सफ़र जो है वो ख़त्म हो चुका है एंड वहाँ पे होने वाली है आरती। सारे लोग बैठे हुए हैं और 6:30 बजे आरती होती है यहाँ पे। उतरते हैं क्रूज़ से और मैं भी जाता हूँ वहाँ पे आरती अटेंड करने फटफट से। तो जी बोट हमारी खड़ी हो चुकी है यहाँ पे और ये जो लैडर है इसको लगा देंगे यहाँ पे और इससे हम लोग उतरने वाले हैं। तो जी फाइनली ओवरऑल एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा था और बारिश हो रही है, चलते हैं फटफट से बाहर, आरती भी अटेंड करनी है। बाकी ऑलरेडी लोग खड़े हैं जिनको अब जाना है। मुझे आपका इंतज़ार था, यही वो शख्स है जो बहुत काम आए थे। तो भी क्रूज से फाइनल निकल चुके हैं और वहाँ हो रही है आरती और बारिश हो रही है यार। चलते हैं फटफट से, आरती अटेंड करनी है। बट गाइज एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा था, फटफट से जा रहा हूँ, आरती अटेंड करनी है, आरती मिस नहीं होनी चाहिए यार। So guys, it's raining very badly, but even rain can't stop the aarti of Sarayu. This is pure, this is unreal. So guys, you can't question Hinduism, you can't question Sanatan Dharma. पूरी बारिश हो रही थी फिर भी आरती बहुत अच्छे से हुई है और आरती खत्म हुई और बारिश रुक गई। Guys this is insane. तो ऑलमोस्ट 7 बज रहे हैं और मेरे को व्लॉग बहुत पहले एंड कर देना था, but this aarti guys, this is like unforgettable. Literally पूरी बारिश में सब लोग खड़े थे पूरी भक्ति भावना से, बहुत इंसेन, बहुत ही क्रेजी सीन था बॉस। लेकिन गाइस फाइनली टाइम आ चुका है व्लॉग को एंड करने का, क्योंकि बहुत लंबा खिंच चुका है व्लॉग, पूरा हो चुका है, पूरा घुमा दिया आप लोगों को, सारी डिटेल्स दे दी हैं आप लोगों को मैंने, बजट वगैरह आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बाकी मैं मिलता हूँ आप लोगों से किसी अगले व्लॉग में, तब तक के लिए ध्यान रखो अपना। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना सारे BTS वगैरह के लिए, ब्रॉडकास्ट चैनल ज्वाइन कर सकते हो, सारी डिटेल मिल जाएंगी। मैं मिलता हूँ आप लोगों से किसी अगले व्लॉग में, तब तक के लिए ध्यान रखो अपना, टेक केयर, पीस आउट, जय श्री राम।